गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज है पाँच अगस्त और पाँच अगस्त से रिलेटेड जितने भी करंट अफेयर्स बन सकते हैं आज हम उनको यहाँ देखेंगे। ये पाँच मिनट का वीडियो होता है, लेकिन इसमें कम से कम बीस क्वेश्चन आपके बनते हैं अगर आप ध्यान से देखें तो। और अभी जो आपका पेट का एग्ज़ाम होने वाला है और आरओ का एग्ज़ाम, बीईओ, जिनमें करंट अफेयर्स आती हैं, करंट अफेयर्स तो वही रहता है, तो आप किसी भी चैनल से पढ़ सकते हैं, तो फिर आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल साबित होगा। और देखिएगा फ्रेंड्स, इसमें से प्रश्न ज़रूर आएंगे, इनको ध्यान से देखिए। पाँच अगस्त को क्या मनाया जाता है? अब देखिए पाँच अगस्त क्यों इम्पोर्टेंट है, अभी तक तो नहीं रहता था लेकिन अब है, क्योंकि यह ऐतिहासिक एवं महत्वपूर्ण दिवस है। क्या है? ऐतिहासिक भी हो गया और महत्वपूर्ण दिवस है, क्योंकि पाँच अगस्त 2019 को जम्मू कश्मीर से आर्टिकल 370 को समाप्त किया गया था। और दूसरा महत्वपूर्ण इसलिए है क्योंकि पाँच अगस्त 2020 को भगवान श्री राम मंदिर के निर्माण का कार्य के लिए भूमि पूजन किया गया था। तो पहला पॉइंट हमारा ये हो गया। दूसरा है, यूनेस्को ने ग्रेट बैरियर रीफ को खतरे की सूची से हटा दिया है। यह कहाँ है? तो यह प्रशांत महासागर में है। और इसे क्यों हटाया गया है? पहले ये खतरे की सूची में था क्योंकि हमारे पारिस्थितिक तंत्र में गड़बड़ी हो गई थी, इस वजह से इन्होंने यूनेस्को ने इसको खतरे की सूची में रख दिया था। लेकिन अभी वहाँ पे परिस्थितिकी को ध्यान में रखते हुए वो संतुलन लाने का प्रयास किया जा रहा है, तो उसे उस सूची से हटा दिया गया है। हमारा अगला प्रश्न है, नया सवेरा योजना किस मंत्रालय द्वारा प्रारंभ किया गया है? तो नया योजना, नया सवेरा योजना अल्पसंख्यक कार्य मंत्रालय द्वारा, जिसकी हेड है स्मृति ईरानी जी। हमारा अगला है प्रश्न, किस राज्य सरकार ने अमृत वृक्ष आंदोलन की पहल की है? तो अमृत वृक्ष आंदोलन की पहल असम ने की है। तो आइए जानते हैं असम के बारे में कुछ। असम की राजधानी है दिसपुर और यहाँ के मुख्यमंत्री हैं श्री हेमंत बिस्व शर्मा जी और यहाँ के गवर्नर हैं गुलाब चंद कटारिया। तो ये असम का अमृत वृक्ष जो आंदोलन है, इससे रिलेटेड कुछ फैक्ट, यह सत्रह सितंबर से प्रारंभ किया जाएगा और एक करोड़ वृक्ष लगाने की पहल है इसमें, एक करोड़ वृक्ष लगाए जाएंगे। इससे क्या होगा? इससे वहाँ का वन आवरण बढ़ेगा, इसीलिए यह आंदोलन चलाया जा रहा है। और इनका उद्देश्य है कि 2025 तक पाँच करोड़ वृक्ष लगाए जाएं, जिससे वन आवरण बहुत ज़्यादा हो जाएगा वहाँ का। और साथ ही असम ने इस, इस समय असम ने बहुत सारी नई नई योजनाएं शुरू की हैं। उसमें से एक है गजह कोथा। गजह कोथा बहुत ही इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, ज़रूर किसी एग्ज़ाम में ही आएगा गजह कोथा। इस यह हाथियों के लिए है, हाथियों के संरक्षण से संबंधित है। इसमें हाथियों को कैसे रखा जाएगा, उनकी हर एक प्रकार की चीज़ों की जानकारी इसमें दी जाएगी वहाँ के रहने वाले लोगों के लिए। और यहाँ पे क्या है, यहाँ पे अभी भी नया विधानसभा का बनाया गया है, मतलब कि उसका निर्माण किया गया है विधानसभा का।
और इसके साथ ही यहाँ पर कुछ और इम्पोर्टेंट फैक्ट ये भी कि सितंबर महीने में, सितंबर में यहाँ बाल विवाह के खिलाफ अभियान चलाया जाएगा। तो फिर ये हो गया असम के बारे में इम्पोर्टेंट फैक्ट। चलते हैं हम अपना अगला प्रश्न देखते हैं। हाल ही में डूरंड कप का कौन सा संस्करण शुरू हुआ है? तो डूरंड कप का इस समय एक सौ बत्तीसवां संस्करण शुरू हुआ है। तो यह कहाँ खेला जाएगा? यह वेस्ट बंगाल और असम में अभी इसकी मेज़बानी करेंगे। तो डूरंड कप क्या है? यह फुटबॉल से रिलेटेड एक टूर्नामेंट है और एशिया का सबसे पुराना फुटबॉल टूर्नामेंट है और इसका प्रारंभ सन अठारह सौ अट्ठासी ईस्वी में किया गया था। अब बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। हाल ही में चर्चा में रही पद्दारी जनजाति किस राज्य से संबंधित है? तो यह जम्मू कश्मीर राज्य से संबंधित है, जम्मू कश्मीर। तो जम्मू कश्मीर के हमारे उपराज्यपाल कौन हैं? तो गिरीश चंद्र मुर्मू, गिरीश चंद्र मुर्मू हैं। हमारा अगला प्रश्न है, हाल ही में पछवाई पेंटिंग को जीआई टैग, पछवाई पेंटिंग को जीआई टैग प्रदान किया गया है, तो ये किस राज्य से संबंधित है? तो पछवाई राजस्थान से संबंधित है। कहाँ से? राजस्थान। तो राजस्थान के बारे में भी हम कुछ जान लेते हैं। राजस्थान की राजधानी है जयपुर और यहाँ के हमारे सीएम कौन हैं? अशोक गहलोत। और यहाँ के हमारे गवर्नर हैं कालराज मिश्र। अब देखते हैं हमारा अगला प्रश्न। भारत का पहला हाइड्रोजन ईंधन उद्योग कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो ये कहाँ स्थापित किया जाएगा? किया जाएगा झारखंड जमशेदपुर में, झारखंड में स्थापित किया जाएगा। तो झारखंड की कैपिटल क्या है? रांची है। और यहाँ के सीएम है हेमंत सोरेन और यहाँ के गवर्नर हैं सीपी राधाकृष्णन। अब हम बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। किस राज्य की मैटी केले को जी आई टैग मिला है? तो मैटी केला कहाँ से संबंधित है? तमिलनाडु से। और यहाँ की कैपिटल क्या है? चेन्नई है। और साथ ही यहाँ के सीएम हैं एम के स्टालिन और गवर्नर है रविंद्र नारायण रवि जी। तो जीआई टैग के मामले में इस समय प्रथम फर्स्ट रैंक पर है तमिलनाडु भारत में, क्योंकि अब 58 चीज़ों को यहाँ की जीआई टैग मिल चुका है, जबकि कर्नाटक दूसरे नंबर पर है, यहाँ के 48 वस्तुओं को जीआई टैग प्राप्त हुआ है। और यूपी, यूपी तीसरे नंबर पर है, यूपी को मिला है इक्यावन प्लस वस्तुएँ हो गई हैं जिनको जीआई टैग मिला हुआ है। अब हमारा अगला प्रश्न है, संपूर्ण एम्पावर उपयोगों का उपयोग पूरी तरह से करने वाला पहला अफ्रीकी देश कौन बन गया है? तो यह मॉरिशस है। ये पहला ऐसा देश है जो संपूर्ण एम्पावर उपायों को पूरी तरह से लागू करने वाला देश है।
और मॉरिशस की राजधानी क्या है? पोर्ट लुइस। देखिए, पेट के एग्जाम में ऐसे ही आएंगे आपके क्वेश्चन, जैसे पूछ लिया मॉरिशस की राजधानी बताइए। आपने करंट अफेयर्स में पढ़ा तो है मॉरिशस, लेकिन उसकी राजधानी के बारे में नहीं पढ़ा है, तो ये पोर्ट लुइस है। ऐसे ही प्रश्न बनते हैं फ्रेंड्स, और करंट अफेयर्स से रिलेटेड ही जिस देश का जिक्र हो गया है तो उसी का रख देंगे कि इसकी राजधानी बताइए। तो मैंने इसमें संपूर्ण, अगर आप जो शब्द पढ़ रहे हैं उसके बारे में, अगर आप राजस्थान के बारे में पढ़ रहे हैं तो वहाँ के सीएम कौन हैं, क्या है, सब कुछ पूछा जाता है। कोई भी प्रश्न आ सकता है, इसीलिए मेरे वीडियो को पूरा देखिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिए, क्योंकि दोस्तों क्वेश्चन इसी में से आएंगे, क्योंकि रोज़ के करंट अफेयर्स हम सॉल्व कर रहे हैं, तो हो ही नहीं सकता कि हमारा करंट अफेयर मिस हो जाए कोई भी। तो चलिए, मेरे वीडियो को ज़रूर लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। धन्यवाद।